नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए मैं एक नई भर्ती परीक्षा की जानकारी लेकर आया हूं। दोस्तों, तीन मार्च 2021 की ये भर्ती परीक्षा की जानकारी है जो कि NMDC के द्वारा निकाली गई है। यहाँ पर बहुत अच्छी मात्रा में यहाँ पर दोस्तों जूनियर ऑफिसर ट्रेनी की पोस्ट आई हुई है। आपको पता है कि जो NMDC है वो एक नवरत्न कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट के पोस्ट निकाले गए हैं और कितनी संख्या में पोस्ट निकाले गए हैं। तो यहाँ
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर junior officer trainee, mining engineering, mechanical engineering, electrical engineering और सिविल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर पोस्ट आई हुई है। माइनिंग में दोस्तों 28 पोस्ट हैं, इलेक्ट्रिकल में दोस्तों 17 पोस्ट है। इसी प्रकार आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर मैकेनिकल में 17, इलेक्ट्रिकल में 13 एंड सिविल में 5 पोस्ट हैं। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पर इतने सारे पद निकाले गए हैं जो कि जूनियर ऑफिसर ट्रेनिंग की पोस्ट है। अब यहाँ बात करते हैं कि आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या-क्या मांगा गया है आपसे। तो दोस्तों बता दूं, अगर माइनिंग इंजीनियरिंग में यदि आप उसका आवेदन कर रहे हैं तो इसमें आपको 3 साल का डिप्लोमा होना चाहिए या फिर उसके अलावा आपके पास डिग्री होना चाहिए। ठीक है, और यदि आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो यहाँ पर कुछ आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है, minimum 5 year post qualification experience in the relevant field in case of diploma holders. ठीक है दोस्तों, तो बात करते हैं मैकेनिकल डिसिप्लिन के लिए। तो सेम दोस्तों यहाँ पर भी आपको या तो 3 साल का डिप्लोमा होना चाहिए या फिर आपके पास डिग्री होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर उसके समकक्ष। और यहाँ पर दोस्तों सेम वही चीज़ कहा गया है कि आपको मिनिमम 5 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है कि यहाँ पर आप विभाग लिखा गया है किसी में भी आपके पास कि होना चाहिए। ठीक है, जैसे कि आपका drill and plant machinery, dumper, dozer, इस तरीके का किसी भी चीज़ में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल में दोस्तों सेम चीज़ बोला गया, डिप्लोमा एंड एंड आपके पास डिग्री होना चाहिए, एक्सपीरियंस भी यहाँ पर दिया गया है, इसको पढ़ लीजिएगा आप। और दोस्तों सिविल के लिए भी सेम चीज़ बात कही गई है, 3 साल का डिप्लोमा या फिर डिग्री आपको मांगा गया है और साथ में एक्सपीरियंस भी। बात करते हैं कि यहाँ पर एज क्राइटेरिया क्या क्या है। तो दोस्तों आपका जो मैक्सिमम एज लिमिट है आपका 32 ईयर्स है। इससे ज़्यादा होने के बाद आपको यदि आप कैटेगरी वाले हैं तो आपको जो रिलैक्सेशन मिलेगा उस प्रकार से आपको दिया जाएगा। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पर पे स्केल या स्टाइपेंड क्या रहेगा यहाँ पर। ठीक है, तो दोस्तों जो यहाँ पर डिग्री होल्डर और डिप्लोमा होल्डर के लिए अलग अलग स्टाइपेंड तय किया गया है। आपके पास आपका एक ट्रेनिंग पीरियड होगा, डिग्री वालों के लिए 1 साल का ट्रेनिंग पीरियड होगा और डिप्लोमा वालों के लिए 1.5 साल का होगा। तो यहाँ पर जो स्टाइपेंड दिया जाएगा आपको पहले से 1 साल में आपको 37,000 दिया जाएगा और उसके बाद आपको 38,000 दिया जाएगा और उसके बाद आपका जो ट्रेनिंग पीरियड पूरा हो जाता है तो फिर आपको 37,000 से लेकर के आपका 1,30,000 के बीच में आपका जो सैलरी बनेगा टी ए डी मिला करके वो आपका सैलरी बनेगा। ठीक है, यहाँ पर बात कर लेते हैं कि किस प्रकार यहाँ पर जो डिवीजन किया गया है कैटेगरी वाइज। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर टोटल जो है you are के यहाँ पर 27 पद हैं और उसके अलावा ई डब्ल्यू एस के हैं, एस टी के हैं, ओ बी सी के हैं, एस सी के हैं। ठीक है, तो टोटल जो 63 नंबर पोस्ट निकाली गई है उसका इस प्रकार यहाँ पर डिवीजन दिया गया है कैटेगरी वाइज में।
अब आपको अप्लाई कैसे करना है जान लेते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, आपको इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है N M D C dot co dot in, आप ठीक है, इस लिंक पे जाना है, वहाँ पर कैरियर में जा करके आपको अप्लाई करना है। आवेदन दोस्तों तीन तारीख के बाद से शुरू हो चुके हैं, ठीक है, और आपकी जो लास्ट डेट है वो आपको तेईस मार्च तक भरना है, ठीक है, तीन मार्च से लेकर के तेईस मार्च आपको भरना है इस बीच पे। और किसी भी अगर आपको जानकारी चाहिए होगी इसके संबंधित तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर बता दूँ कि कितना रुपये आपको यहाँ पर कैंडिडेट को पे करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो अनरिजर्व कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पर ढाई सौ रुपये का पेमेंट करना होगा, ठीक है। और उसके अलावा जितने भी कैंडिडेट रहेंगे एस सी एस टी या फिर पी डब्ल्यू डी या सर्विसमैन, ठीक है, इनको यहाँ पर इनको यहाँ पर कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ देख सकते हैं आप लोग। तो ये ठीक है, ये बात हो गई। दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन कैसा होगा, यहाँ पर आपका ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा सौ मार्क्स का, ठीक है। और यहाँ पर एक आपका सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट भी होगा, ठीक है। सो इस इस प्रकार आपको यहाँ पर दोस्तों सी बी टी दिलाना पड़ेगा। पेपर आपका हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में आएगा और जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा। और यहाँ पर आपको जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको पाना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर यू आर और ई डब्ल्यू एस को फिफ्टी परसेंट मार्क्स और एस टी एस सी को forty percent marks, O B C को फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाना ज़रूरी है। और सुपरवाइजरी टेस्ट भी इसका भी बारे में कुछ लिखा गया है, ठीक है। फोर्टी परसेंट इसका जो है वहाँ पर आपको दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको जनरल कंडीशन दिए गए हैं जो फॉर्म भरने में आपकी मदद करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से इसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा फॉर्म भरने से पहले, उसके बाद ही अप्लाई करिएगा दोस्तों।
हे दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।